नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको navratri के नौवें दिन maa siddhidatri ki katha सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कथा पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। हिंदू धर्म में navratri के नौवें दिन maa siddhidatri ki puja अर्चना की जाती है। असुरों का संहार करना, देवताओं का कल्याण करना, यही उनके अस्त्र शस्त्र धारण करने का कारण है। मान्यताओं के अनुसार माता ने यह स्वरूप असुरों का संहार करने के लिए लिया था। इस दिन माता की पूजा अर्चना भक्ति पूर्वक करने से सभी कार्य पूर्ण होते हैं। siddhidatri ki puja अर्चना भक्तों की सभी मुरादें पूरी कर देती है। नवमी के बाद पूजा का समापन हो जाता है। इस दिन भक्त माता की पूजा अर्चना करने के बाद कन्या भोजन कराते हैं। ऐसी मान्यता है कि कन्या भोजन कराने से ही माता पूजा को ग्रहण करती हैं, अन्यथा इस पूजा का फल व्यक्ति को प्राप्त नहीं होता। माँ के चरणों का यह सानिध्य प्राप्त करने के लिए हमें निरंतर नियमनिष्ठ रहकर उनकी उपासना करनी चाहिए। माँ भगवती का स्मरण, ध्यान, पूजन हमें इस संसार की असारता का बोध कराते हुए वास्तविक परम शांतिदायक अमृत पद की ओर ले जाने वाला है। इनकी आराधना से जातकों को अणिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, महिमा, ईशित्व, सर्व काम वाशीयता, दूर श्रवण, परकामा प्रवेश, बाक सिद्ध, अमृत भावना सिद्ध आदि समस्त सिद्धियों, नवनिधियों की प्राप्ति होती है। आज के युग में इतना कठिन तप तो कोई नहीं कर सकता, लेकिन अपनी शक्ति अनुसार जब तब पूजा अर्चना कर कुछ तो माँ की कृपा का पात्र बनता ही है। प्रत्येक सर्व धारण के लिए आराधना योग्य यह श्लोक सरल और स्पष्ट है। माँ जगदम्बे की भक्ति पाने के लिए इसे कंठस्थ कर navratri में नवमी के दिन इसका जाप करना चाहिए। या देवी सर्वभूतेषु maa siddhidatri रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। माँ सिद्धिदात्री महालक्ष्मी के समान कमल पर विराजमान है। माँ के चार हाथ हैं। माँ ने हाथों में शंख, गदा, कमल का फूल और चक्र धारण किया है। maa siddhidatri को माता सरस्वती का रूप भी मानते हैं और इनका वाहन सिंह है। एक पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव ने maa siddhidatri की कठोर तपस्या कर आठों सिद्धियों को प्राप्त किया था। साथ ही maa siddhidatri की कृपा ने भगवान शिव का आधा शरीर देवी का हो गया था और वह अर्धनारीश्वर कहलाए। माँ दुर्गा का यह अत्यंत शक्तिशाली स्वरूप है। शास्त्रों के अनुसार देवी दुर्गा का यह स्वरूप सभी देवी देवताओं के तेज से प्रकट हुआ है। कहते हैं कि दैत्य महिषासुर के अत्याचारों से परेशान होकर सभी देवतागण भगवान शिव और भगवान विष्णु के पास गुहार लगाने गए थे।
तब वहां मौजूद सभी देवतागण से एक तेज उत्पन्न हुआ। उस तेज से एक दिव्य शक्ति का निर्माण हुआ, जिन्हें मां सिद्धिदात्री के नाम से जानते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार मां सिद्धिदात्री के पास अणिमा, महिमा, गरिमा, लघिमा, प्राप्ति, प्राकाम्य, ईशित और वशित्व सिद्धियां हैं। माता रानी अपने भक्तों को सभी आठों सिद्धियों से पूर्ण करती हैं। maa siddhidatri को जामुनी या बैंगनी रंग अति प्रिय है। ऐसे में भक्त को नवमी के दिन इसी रंग के वस्त्र धारण कर maa siddhidatri की पूजा अर्चना करनी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से माता की हमेशा कृपा बनी रहती है। maa siddhidatri ki puja vidhi. दुर्गा पूजा में इस तिथि को विशेष हवन किया जाता है। यह नौ दुर्गा आराधना का अंतिम दिन भी होता है, तो इस दिन माता सिद्धिदात्री के बाद अन्य देवताओं की भी पूजा की जाती है। सर्वप्रथम माता जी की चौकी पर सिद्धिदात्री माँ की तस्वीर या मूर्ति रख इनकी आरती और हवन किया जाता है। हवन करते वक्त सभी देवी देवताओं के नाम से आहुति देनी चाहिए। बाद में माता के नाम से आहुति देनी चाहिए। दुर्गा सप्तशती के सभी श्लोक मंत्र रूप हैं, अतः सप्तशती के सभी श्लोक के साथ आहुति दी जाती है। देवी के बीज मंत्र ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय बिच्चे नमो नमः से कम से कम 108 बार आहुति दें। भगवान शंकर और ब्रह्मा जी की पूजा के पश्चात अंत में इनके नाम से आहुति देकर आरती करनी चाहिए। हवन में जो भी प्रसाद चढ़ाया जाता है उसे समस्त लोगों में बांटना चाहिए। सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें। माँ की प्रतिमा को गंगा जल या शुद्ध जल से स्नान कराएं। माँ को रोली कुमकुम लगाएं। माँ को मिष्ठान पंचमेवा फल अर्पित करें। maa siddhidatri को प्रसाद नवरस युक्त भोजन, नौ प्रकार के पुष्प और नौ प्रकार के ही फल अर्पित करने चाहिए। maa siddhidatri को मौसमी फल, चना, पूड़ी, खीर, नारियल और हलवा अति प्रिय है। कहते हैं कि माँ को इन चीजों का भोग लगाने से वह प्रसन्न होती हैं। maa siddhidatri का अधिक से अधिक ध्यान करें, माँ की आरती करें। अष्टमी के दिन कन्या पूजन का भी विशेष महत्व है। इस दिन कन्या पूजन भी करें। भोग अर्पित करने के बाद देवी स्वरूप नौ कन्याओं का पूजन करें। कन्याओं को घर बुलाकर उनके पैर धुलें और उसके बाद महावर लगाएं, फिर टीका कर उन्हें भोजन खिलाएं, फिर उपहार दें और अंत में पैर छूकर उनका आशीर्वाद लें। इस दिन ब्राह्मण और गाय को भी भोजन अवश्य कराएं। माँ के नौवें रूप को खुश करने के लिए तिल का प्रसाद चढ़ाना चाहिए। वहीं पूजा अर्चना के दौरान बैंगनी रंग के कपड़ों को पहनना चाहिए और बैंगनी या गुलाबी पुष्प अर्पित करने चाहिए। माँ दुर्गा को खीर, मालपुआ, मीठा हलवा, पूरन पूरी, केला, नारियल और मिठाई बहुत पसंद है। माता रानी को प्रसन्न करने के लिए आप इन सब का भोग लगा सकते हैं। जय हो माता रानी की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।